Hello friends, Preeti Verma food channel पे आपका स्वागत है। आज हम Market Style साबूदाने के पापड़ की Recipe लेकर आए हैं। Recipe स्टार्ट करने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। आइए बनाना स्टार्ट करते हैं साबूदाने के पापड़।
साबूदाने के Market Style papad बनाने के लिए यहाँ पर ये मैंने वन कप छोटा वाला sabudana लिया है। साबूदाने को मैंने एक घंटे के लिए सोक करने के लिए रख दिया था। इसका सारा पानी ड्रेन कर दिया था। अब इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है, आप देख सकते हैं। पापड़ बनाने के लिए आप किसी भी जार के इस तरह से ढक्कन का यूज़ कर सकते हैं।
या फिर इस तरह आप कंगन का यूज़ करके भी पापड़ों को बना सकते हैं।
पापड़ बनाने के लिए सबसे पहले हम सभी ढक्कनों को ऑयल लगाकर ग्रीस कर लेंगे। पापड़ बनाने के लिए हम साबूदाने में वन टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। यहाँ पर ये मैंने सेंधे नमक का यूज़ किया है, आप नॉर्मल नमक का भी यूज़ कर सकते हैं ताकि इन्हें व्रत में भी यूज़ किया जा सके, इसलिए मैंने यहाँ पर सेंधे नमक का यूज़ किया है। इसको मिक्स कर लेंगे।
अब हम इन ग्रीस किए हुए ढक्कनों पर इस तरह से साबूदाने को स्प्रेड कर देंगे और इसकी इस तरह से पतली लेयर बना लेंगे और इस तरह से हम सभी ढक्कनों में फिल करके रख लेंगे। ये यहाँ पर मैंने सभी ढक्कनों में साबूदाने को फिल कर लिया है। और यदि आप इस तरह से कंगन का यूज़ करके बना रहे हैं तो सबसे पहले हम प्लेट को ग्रीस कर लेंगे, फिर इस कंगन के अंदर हम इस तरह से साबूदाने को फिल कर लेंगे। ये यहाँ पर गैस पर मैंने एक गिलास पानी डालकर गर्म करने के लिए रख दिया था और इसमें ये स्टैंड लगा दिया है। अब हम ये साबूदाने फिल करे हुए ढक्कनों को गैस पर रख देंगे और पाँच मिनट तक इनको ढककर इसी तरह से होने देंगे। गैस की फ्लेम को हमें मीडियम पर रखना है। इन्हें रखे हुए पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम इन्हें चेक कर लेते हैं पापड़ों को। ये पापड़ बनकर रेडी हो गए हैं। अब हम इन्हें गैस बंद करके निकाल लेंगे। और ये यहाँ पर मैंने एक और प्लेट में कंगन लगाकर पापड़ तैयार रखे थे। अब हम इनको गैस पर रख देंगे और इनको भी इसी तरह से पाँच मिनट तक ढककर होने देंगे।
अब हम यहाँ पर एक और प्लेट को ग्रीस करके इसमें पापड़ों को निकाल लेंगे। हम इस तरह से प्लेट पर इसको उल्टा रख देंगे तो ये इजीली निकल जाते हैं पापड़।
कलरफुल पापड़ बनाने के लिए आप नमक के साथ इसमें फ़ूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। और ये हमारे पापड़ बनकर रेडी हो गए हैं। अब हम इनको धूप में रख देंगे सुखाने के लिए। इसी तरह से हम बाकी के सभी पापड़ बनाकर तैयार कर लेंगे।
ये हमारे साबूदाने के पापड़ सूख कर तैयार हो गए हैं। अब हम इनको फ्राई करेंगे पापड़ों को।
साबूदाने का पापड़ फ्राई करने के लिए ऑयल गर्म हो गया है। इसमें हम पापड़ों को डाल देंगे और इनको फ्राई कर लेंगे।
लीजिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल मार्केट स्टाइल हमारे साबूदाने के पापड़ बनकर तैयार हैं। Recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.